Hari Om. भगवान जी का प्रसाद आज का कि Dada Bhagwan सबकी आसक्ति कैसे निकालते थे, कैसे निकाली उन्होंने हम सबकी आसक्ति। आसक्ति माना आ सकती है, जा नहीं सकती। निकाल सकता था कोई भी, घरों में रह के, ना हिमालय गए ना किसी आश्रम में गए, और घर में रह के सब चीज़ों से, पदार्थों से, पदार्थ अभावनी कर दिए। Dada Bhagwan सबको बगीचे में ले जाते थे, सब खुशी से बैठ जाते। Dada Bhagwan देखते ये सब अटक गए हैं कि बगीचा बड़ा सुंदर है, मनोहर है, तो उसी में उसी समय कहते उठो, अब दूसरी अच्छी जगह ले चलते हैं। कितनों को लगता अभी तो बैठे हैं, थोड़ा तो आनंद ले लें, परंतु फिर प्रेम में उठकर चल पड़ते। Dada Bhagwan लक्ष्मी भगवान के साथ कश्मीर गए। Dada Lakshmi Bhagwan खुद बस में बैठकर पहलगाम घूमने गए। अभी बस से उतरे तो उसी समय Dada Bhagwan ने कहा दूसरी बस तैयार है। समझ रहे हैं आप क्यों हर संत बाहर निकला है? चरे वेती चरे वेती, घर के अंदर अपने बेडरूम में, घर में, सारे कमरों में आसक्ति हो जाती है। इसलिए तो हमारे ज्ञान में ही बोलते चार को बनाओ कि हमारा मन लगे और हमें अपना पता चले कि मैंने क्या पाया। एकदम से बोला दूसरी बस तैयार है। भगवान मालिक के जानी, मा, मालिक सृष्टि के जाननहार, वह पांच तत्व में कैसे अटके, वापस चले आए। Dada Bhagwan कभी भगवान को कहते आपको कलकत्ता, आपका कलकत्ता बाकी नहीं घुमाया, आपको कलकत्ता नहीं घुमाया। भगवान कहते बड़े मजे से क्या देखना है। ऐसे Dada Bhagwan देखते कौन आसक्ति रहित है। Dada Lakshmi Bhagwan एक समय नेपाल गए, किसी प्रेमी ने Dada Lakshmi Bhagwan को टेलीग्राम करके बुलवाया। Dada Bhagwan दो दिन जाकर उसे तृप्त करके आए। भगवान जब वहाँ पहुँचे तो भगवान तो शांत में जिस जगह पहुँचना है वह पहुंचकर बैठ गए। भगवान के साथ दो तीन सत्संगी जो गए, उनकी इच्छा हुई घूमने की, पर अकेले जाएं कैसे। सो दो कार लेकर आए तो आप भी घूमने चलो। तब भगवान गए। वैसे Dada Lakshmi Bhagwan जैसे आसक्ति रहित जो ज्ञान लिया कि ज्ञान के बिना सृष्टि के कौन सी वस्तु देखने लायक है, उन्होंने इस बात की प्रैक्टिस प्रैक्टिस कर ली। छः दिन छः रातें एक दूसरी जगह भी और घूमने ना जाओ, ये तो बड़ी बात है।
है पॉसिबल है ये सब? कैसे हम सबका कल्याण हुआ, कैसे हम इस दुनिया से, इस संसार में जहाँ सिर्फ माया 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 का आवरण पड़ा है, मोह का आवरण है, अहंकार का आवरण है, क्रोध का, लोभ का, मन बुद्धि का, ये सब एक ब्रह्मज्ञानी गुरु ही हमें करवा सकता है। भगवान एक से अनेक होकर आया है खेल देखने, खेल बिल्कुल ठीक चल रहा है और उसमें कोई इंसाफ पूरा हो रहा है। भगवान देखने में आएगा साफ दिल वाले को, जिसके अंदर में एक भी पाप है उसे भगवान नहीं दिखता है। जैसे एक तिनका भी अगर उड़कर आकर आंख में पड़े तो उलझन हो जाएगी, आंख पूरा देख नहीं पाएगी। ऐसे ही एक भी खोटा ख्याल, एक भी द्वैत का ख्याल, आसक्ति का ख्याल, दूसरे का ख्याल आएगा तो मन में अशांति हो जाएगी, भगवान का दर्शन नहीं हो सकेगा। मैंने तो ऐसे लिया था कि ये सब भगवान ने बोला मेरे को सौंप दो, बच्चे और परिवार अपना खानदान पूरा सौंप दो, तुम अलग हो जाओ। कितना आसान तरीके से एक ब्रह्मज्ञानी गुरु हमें भगवान जी ने हमको वो कर दिया, किनारा कर दिया और उसमें सफल हुए। ऐसा नहीं कि नहीं हुए। बड़े बड़े द्रोणाचार्य, बड़े बड़े भीष्म पितामह, द्रोणाचार्य, अर्जुन जैसे सारे महान जो हैं वो भी उसमें फंस गए, तो हम तो क्या हैं। तभी तो बुद्ध ने बोला था कि मुझे कुबड़ा भी होना है, बीमार भी होना है और मर भी जाना है, तो क्यों ऐसी दुनिया में रहो। तो वो तो उस लेवल के, हम बेचारे गृहस्थी बैठे हुए हैं, मोह की मारें खा रहे हैं, उसमें से ऐसा गुरु हमें दिया और हम इस जन्म को जाने देंगे। अशांति जो है, आसक्ति जो बाहर से थोड़ी आती है, बाहर से तो नहीं आती है ना, ना ही कोई हमें दुख दे सकता है। दुख देने वाला केवल अपना मन दुश्मन है। समझ भी रहे हैं हम और फिर जान भी रहे हैं और फिर किसमें झटके से निकलता भी तो नहीं। और उन्होंने हमें सब युक्तियां दी। हर चीज से भगवान, dada bhagwan हमें सुजाग करते थे। एक दिन dada bhagwan नेशनल पार्क में कमाल रुमाल छोड़ के आए। जब कुछ दूर चले आए तो याद आया तो वापस जाकर लेकर आए। कोई तो कहेगा ज्ञानी को रुमाल की क्या परवाह है, या हर कर्म में सुजागी थी कि ऐसे क्यों गंवाना। मैथरॉन में बत्ती फजूल जलती थी, कहते थे बंद कर दो। ज्ञान देते थे सिपाही को बोल दो ना चाबी एक जगह ज्ञान देते थे और सिपाही को बोल दो ना चाबी एक जगह ऐसे रखो जो अंधेरे में भी ढूंढ के निकालो। ये तो सुजागी थी ना कि आ, सिपाही को भी बोल दो ना, चाबी भी एक जगह ऐसे नहीं रखो जो अंधेरे, ऐसी जगह हो कि अंधेरे में भी ढूंढ सको। और क्या करता है ब्रह्मज्ञानी गुरु आके, और सबको एनकरेज करते थे। एक लड़के ने ज्ञान सुना तो उसे ज्ञान सुनाने में बड़ा मज़ा आता था, तो वह जब भी आता तो Dada Bhagwan अपनी कुर्सी से उठकर उसको बैठाते कि तू सबको ज्ञान सुना, और स्वयं नीचे बैठ जाते थे। इतनी नम्रता थी और दूसरों को भी एनकरेज करते कि तुम बहुत होशियार हो। घर में एक दिन एक लड़का छोटी बीमारी, लड़के को बीमारी हो गई। Dada Bhagwan उसको दिल बड़ी करने के लिए कहा खेलते हैं और हर बात ऐसे किया जो बच्चा जीता, बच्चे को खुशी आ गई और उसकी बीमारी हट गई। Dada Bhagwan के घर में एक बहू गरीब की थी, उसको जो बच्चा हुआ वह लड़की भी कमज़ोर पैदा हुई। उस बच्चे को उठाने की कमी किस कभी किसी की दिल नहीं होती थी। Dada Bhagwan ने देखा कोई नहीं उठाता तो खुद ही उसे उठाते नचाते। जब सबने देखा Dada Bhagwan उसे प्यार करते हैं तो खुद भी तो प्यार करने लगे। ऐसे Dada Bhagwan सबको ताकत देते थे। कोई भजन अच्छा गाता तो उसको बोलेंगे भजन सुनाओ, तो वह खुश हो जाते थे। ऐसे जो जिस बात में होशियार होता उसको और बढ़ावा देते और प्रेम प्रेम में उसके अंदर ज्ञान डाल देते। Dada Bhagwan ऐसे ज्ञान देते कि जैसे कि उनकी गरज है। सबके अंदर जागृति आए, बार बार ज्ञान सुनाते थे, परंतु लेने वालों ने इतनी कदर ना की जितनी करनी चाहिए थी। भगवान का निश्चय था मैं ही तो हूँ, तो हम हमसे छिपकर हमारे अंदर ज्ञान डाल देते थे। क्या करें, क्या से कितने भाग्यशाली हैं। रोज़ अपने को एफर्मेशन दे, वाह प्रभु तूने गुरु भी दिया तो कौन दिया, भगवान जैसा। और क्या मांगे हम, क्या मांगू, कुछ स्थिर नहीं है। आशीर्वाद तू आके पा जा, मेरे गुरु की शरण में आ जा। प्यारा प्यारा है दरबार, मिलता यहाँ सच्चा प्यार। आशीर्वाद तू आके पा जा। Hari Om Hari Om. खूब सारे आशीर्वाद। इमेजिन करो Dada Bhagwan, Dada Laxmi Bhagwan दोनों के हजारों हजारों हाथ हमारे पे, हमारे पूरे परिवार पर पूरी सुरक्षा कवच बने हुए हैं। God bless, God bless. Hari Om.